हे दोस्तों, अभी भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है कि किन किन राज्यों में गैस एजेंसी का फॉर्म भरने के लिए advertisement आया हुआ है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे चेक करोगे कि हमारे राज्य में गैस एजेंसी का फॉर्म भरने के लिए advertisement आया है कि नहीं आया है, और जानेंगे खुद का गैस एजेंसी खोलने का क्या प्रोसेस है, यानी गैस एजेंसी कैसे खोल सकते हो आप खुद का, कितने स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी, डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन सा लग सकता है, इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा और अप्लाई कैसे करोगे। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। दोस्तों आप वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों अपने प्यारे भारत में अगर आप गैस एजेंसी लेना चाहते हो तो आपको कुछ क्राइटेरिया फुलफिल करना होगा। अब वो क्राइटेरिया क्या है हम जान लेते हैं। आपका टेंथ पास होना आवश्यक है दोस्तों। अगर आप टेंथ पास नहीं हो तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपके घर में जो भी मेंबर टेंथ पास हो उसके नाम पे गैस एजेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन उसकी आयु, उसकी उम्र 21 से 60 वर्ष के बीच में होनी चाहिए और वो मेंबर इंडियन सिटीजन होना चाहिए, यानी भारतीय नागरिक होना चाहिए और उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए और आपके फैमिली में कोई भी मेंबर गैस कंपनी का एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए। ये सारे क्राइटेरिया अगर आप फुलफिल कर रहे हो तो आप गैस एजेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। अब हम जान लेते हैं कि गैस एजेंसी को कितने कैटेगरी में डिवाइड किया गया है और कितने स्पेस की ज़रूरत होती है गैस एजेंसी लेने के लिए। गैस एजेंसी को बेसिकली चार प्रकार के भागों में बांटा गया है। पहला शहरी, दूसरा ग्रामीण, तीसरा रूअर्बन, चौथा दुर्गम। दुर्गम मतलब पहाड़ी क्षेत्रों के लिए। अगर आपका ज़मीन शहरी क्षेत्र में है या रूअर्बन क्षेत्र में है तो आपको मिनिमम 26 बाई 30 मीटर का प्लॉट रखना होगा। अगर आपके पास 26 बाई 30 मीटर का मिनिमम प्लॉट नहीं है, एक इंच भी कम है, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसलिए आपको मिनिमम 26 बाई 30 मीटर का प्लॉट रखना होगा। मैक्सिमम आप कुछ भी रख सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। दूसरा है ग्रामीण। ग्रामीण वालों के लिए 26 बाई 26 मीटर मिनिमम प्लॉट होना चाहिए और दुर्गम, जो दुर्गम क्षेत्र हैं उनके लिए 15 बाई 16 मीटर का मिनिमम प्लॉट होना चाहिए। दुर्गम मतलब पहाड़ी क्षेत्रों में जो रहते हैं उनका 15 बाई 16 मीटर का मिनिमम प्लॉट होना चाहिए। अब हमने क्राइटेरिया फुलफिल कर लिया और फिर हमने स्पेस जान लिया कि कितने स्पेस की रिक्वायरमेंट होती है। अब हम डॉक्यूमेंट्स के बारे में जान लेते हैं कि हमें कितना डॉक्यूमेंट्स रखना होगा, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट रेडी रखना होगा, ये जान लेते हैं। हमारे पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए, लैंड के पेपर होने चाहिए। अगर हमारा प्लॉट अपना खुद का नहीं है, आप लीज़ पे लिए हो तो लीज़ के एग्रीमेंट होने चाहिए, लीज़ के पेपर होने चाहिए सारे। अगर आपकी ज़मीन आपके नाम पे नहीं है, फैमिली मेम्बर के नाम पे है तो फैमिली एफिडेविट होना चाहिए। और अगर आप OBC, SC, ST category में आते हो तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो नए रूल के अकॉर्डिंग होना चाहिए, ये ध्यान रखना।
अब हमने क्राइटेरिया फुलफिल कर लिया, स्पेस भी हमारे पास है, अब डॉक्यूमेंट्स भी रेडी हो गई हमारी। अब इन्वेस्टमेंट जो है आपका शहरी क्षेत्रों के लिए और अर्बन क्षेत्रों के लिए पाँच लाख का लगेगा अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो। अगर ओबीसी कैटेगरी में हो तो चार लाख का लगेगा, एससी एसटी वालों का तीन लाख लगेगा। ये शहरी और अर्बन क्षेत्रों के लिए। और अगर ग्रामीण और दुर्गम क्षेत्रों से बिलोंग करते हो आप, आप ग्रामीण और दुर्गम क्षेत्र में प्लॉट रखते हो तो आपका जनरल वालों का चार लाख का इन्वेस्टमेंट लगेगा, ओबीसी वालों का तीन लाख का और एससी एसटी वालों का दो से ढाई लाख का इन्वेस्टमेंट लग सकता है। तो ये है इन्वेस्टमेंट प्रोसेस। आपका इन्वेस्टमेंट भी रेडी हो गया। पहले क्राइटेरिया फुलफिल किया, फिर स्पेस रेडी किया, डॉक्यूमेंट्स रेडी किया, अब इन्वेस्टमेंट हमारे पास हो गया। अब हम जान लेते हैं कि apply kaise करोगे आप, मतलब गैस एजेंसी लेने के लिए apply करना पड़ेगा, कितने तरीके से apply कर सकते हो आप ये जान लेते हैं ना। तो ऑफलाइन तरीका है और ऑनलाइन तरीका है, दो तरीक़ों से हम apply कर सकते हैं। ऑफलाइन तरीके में आप H P I O C B P की ऑफिशियल साइट पे जाओगे, वहाँ से फॉर्म डाउनलोड करोगे और पोस्ट कर दोगे कंपनी के नाम पे। ये ऑफलाइन तरीका है। ऑनलाइन तरीका जान लेते हैं स्टेप बाय स्टेप। अब ऑनलाइन कैसे apply करोगे, इसके लिए आपको गूगल में जाना होगा। यहाँ पे एलपीजी वितरक चयन सर्च कर लेना है। उसके बाद नीचे आएंगे, एलपीजी वितरक चयन की ऑफिशियल साइट पे क्लिक कर देंगे, एलपीजी वितरक चयन डॉट इन पर क्लिक कर देंगे। वैसे मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, किसी भी फेक साइट पे जाके रजिस्ट्रेशन मत करना दोस्तों, ये बात का आप ध्यान रखना। तो इसकी ऑफिशियल साइट पे ही जाना। यहाँ पे advertisement आता रहता है, अभी वो भी जानेंगे कि कैसे advertisement चेक करेंगे। तो गूगल में ऑफिशियल साइट खोल लेने के बाद अब डेस्कटॉप साइट खोल लेते हैं हम। डेस्कटॉप साइट से ये कंप्यूटर की तरह खुल गया हमारे मोबाइल में। अब यहाँ पे हमें कैसे चेक करना है कि advertisement आया है कि हमारे इस क्षेत्र का कि नहीं आया है। तो हमारा ये नेक्स्ट पॉइंट था कि advertisement kaise check करेंगे कि हमारे स्टेट में advertisement आया है कि नहीं आया है, हमारे स्टेट का किस डिस्ट्रिक्ट में आया है, हमारे डिस्ट्रिक्ट में आया है कि नहीं आया है। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे व्हाट्स न्यू दिख रहा है, यहाँ पे व्यू ऑल कर लेंगे। अब आप अगर जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश से हो तो इन तीनों का यहाँ पे advertisement आया हुआ है, तो आप चेक कर लो आपका डिस्ट्रिक्ट इसमें आता है कि नहीं आता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के कुछ डिस्ट्रिक्ट का आया है और डिस्ट्रिक्ट का कब आएगा इसका आप बीच-बीच में चेक करते रहना। अब पहले हम चेक कर लेते हैं कि उत्तर प्रदेश वालों का कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट का आया है, जम्मू एंड कश्मीर वालों का कौन से डिस्ट्रिक्ट का आया है। अगर आप जहाँ से हो वहाँ से चेक कर लेना। और एक बात का ध्यान रखना, ऑफिशियल साइट पे ही जाके रजिस्ट्रेशन करना, फिर से मैं बता दे रहा हूँ। तो उत्तर प्रदेश वाले पे हम क्लिक कर देते हैं। उत्तर प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर और आंध्र प्रदेश तीनों में से जहाँ से हो आप उस पर क्लिक करोगे यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। आप अपने आप को रजिस्टर करोगे। अगर रजिस्टर पहले से जो किए हो, जो मैंने बताया था स्टार्टिंग में, अगर आप रजिस्टर कर लोगे तो लॉगिन करना रहेगा। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के, पासवर्ड डाल के हम लॉगिन कर लेते हैं। अब यहाँ से आप चेक कर लो लॉगिन करने के बाद कि आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आप डिस्ट्रिक्ट वाले ऑप्शन पे जाओगे, यहाँ पे क्लिक करोगे, अगर आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम आ रहा है तो यहाँ पे ब्लू कलर का नेम ऑफ लोकेशन दे रहा है, कौन से लोकेशन पे इनको चाहिए। और इस लोकेशन से अगर आप बिलोंग करते हो तो इस लोकेशन पे क्लिक कर लो। जैसे मैंने शामली क्लिक कर दिया, शामली पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह भी लिखी आ रही है, आप देख सकते हो। एप्लीकेशन फ़ीस लिखी आ रही है, दस हज़ार रुपये ओपन वालों का लगेगा, एस सी एस टी वालों का तीन हज़ार और ओ बी सी वालों का पाँच हज़ार रुपये लगेगा एप्लीकेशन फ़ीस। अब नीचे आ जाएंगे, फॉर्म आसानी से भर लेंगे। फॉर्म में ज़्यादा कुछ नहीं पूछा गया, जो जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह मैंने बताए वही सब पूछा गया है, फादर्स का नाम वगैरह ये सब भर लेना, आधार पैन लगा लेना और नीचे स्कूल वगैरह लिख लेना कि हाई स्कूल की यहाँ पे पासिंग ईयर क्या है, सेलेक्ट बोर्ड कौन सा है, ये सब देख लेना। और नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे सिग्नेचर और फ़ोटो डाल देंगे। सिग्नेचर फ़ोटो डालने के बाद और नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म कर देंगे। एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर देंगे। एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करने के बाद पेमेंट वगैरह आएगा, वो प्रोसेस आएगा पेमेंट वगैरह का, तो वो सब कर देना। एप्लीकेशन फ़ीस इतनी लगेगी। और एक चीज़ का ध्यान देना दोस्तों, ऑफिशियल साइट से ही रजिस्ट्रेशन करना और अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम कमेंट करके लिखो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट का फॉर्म आया है कि नहीं आया है, चेक करके बताओ, या फिर आप खुद चेक कर लो। और जिस राज्य से आप बिलोंग करते हो उस राज्य का नाम तो ज़रूर लिखना, तो उस पर चेक करेंगे कि कौन से राज्य के मेंबर ज़्यादा हमारे वीडियोस देखे हुए हैं। अपने राज्य का नाम ज़रूर कमेंट में लिखना दोस्तों। अब दोस्तों आप कभी भी चेक कर लिया करो कि हमारे राज्य का एप्लीकेशन फॉर्म का advertisement आया है कि नहीं आया है। यहीं से जाके ऑफिशियल साइट से आप चेक कर सकते हो। कभी भी आप मेरे वीडियो पे क्लिक करके, लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट जाके आप अपने राज्य का नाम देख लो। जब भी advertisement आता रहेगा दोस्तों, वीडियो बनती रहेगी। और मान लो वीडियो बनने में लेट हो गया तो आप खुद आके चेक कर लिया करो बीच बीच में। तो अगर आप गैस एजेंसी खोलना चाहते हो तो इस तरीके से खोल सकते हो दोस्तों। सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप मैंने बता दी। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो कमेंट करके पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हो। सारी डिटेल वैसे मैंने बता दी दोस्तों। फिर मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।